इजराइल रक्षा बल यानी कि IDF के प्रवक्ता Daniel Hagari ने हमास के हमले को युद्ध अपराध बताया और कहा कि जिसने भी इसमें हिस्सा लिया है उसे कीमत चुकानी होगी। एक्स पर एक पोस्ट वीडियो में IDF के प्रवक्ता ने कहा कि हमास का क्रूर हमला एक युद्ध अपराध है। महिलाओं और बच्चों को बंदी बनाना अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन है और इस्लाम के भी खिलाफ है। जिसने भी इसमें हिस्सा लिया है उसे कीमत चुकानी होगी। युद्ध कठिन है और आगे चुनौतीपूर्ण दिन है। हमारी सेना मजबूत है और अपनी ताकत के हर हिस्से का इस्तेमाल करेगी।
המעשה הנפשע של חמאס הוא פשע מלחמה. נשים וילדים ביד האויב זה בניגוד לדין הבינלאומי, זה בניגוד לאסלאם, ומי שלקח בכך חלק, נבוא איתו חשבון. המלחמה קשה, יש עוד ימים קשים לפנינו, צה"ל חזק, הוא יפעיל את כל הכוח והעוצמה שלו.
उनकी यह टिप्पणी हमास की ओर से इजराइल पर किए गए औचक हमले और देश के दक्षिण व मध्य हिस्सों में रॉकेट दागने के बाद आई है। गाजा पट्टी के पास हमास द्वारा इजराइल पर किए गए हमलों में 400 से अधिक लोगों की जान चली गई है और गिनती अभी भी जारी है। मृतकों में दर्जनों सैनिक और पुलिस वाले भी मारे गए हैं। इसके अलावा इजराइल के एक मीडिया आउटलेट ने दावा किया है कि घातक हमले में घायल 2000 से अधिक लोगों का इलाज अस्पतालों में चल रहा है, जिनमें 20 की हालत बेहद गंभीर है और 330 गंभीर रूप से घायल हैं। CNN की रिपोर्ट के अनुसार IDF के प्रवक्ता ने एक ब्रीफिंग को संबोधित करते हुए कहा कि उनकी प्राथमिकताएं इजरायली इलाकों में लड़ाई को खत्म करना और इजराइल को विभाजित करने वाली बाढ़ में सेंध को नियंत्रित करना है। इजराइल की आपातकालीन सेवाओं के अनुसार रविवार को स्टेरोड शहर और उसके आसपास रॉकेट हमलों में 4 लोग घायल हो गए हैं। पीड़ितों में से एक 20 वर्षीय युवक की हालत बेहद गंभीर है। इससे पहले दिन में IDF के प्रवक्ता हैंगरी ने कहा था कि कई शहरों में हमास के आतंकवादियों की तलाश की जा रही है और गाजा के अंदर 400 से अधिक आतंकवादी मारे गए हैं, जबकि दर्जनों को बंदी बना लिया गया है।